Hello dear students, how are you? I hope you all are well. Now let's start your sixth chapter remaining part. Okay, और मैंने आप लोग मैं आप लोगों को आपका जो सेकंड वीडियो था उसमें ऑर्गन्स फॉर मूवमेंट पढ़ा रही थी, जिसमें आपका यहाँ पे बर्ड्स के लिए जो पॉइंट था वो मैंने आप लोगों को बता दिया था कि बर्ड्स के पास मॉडिफाइड जो है विंग्स होते हैं जिसके जिसके हेल्प से वो जो है एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा आपका अगला जो नेक्स्ट पेज है, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अगले जो पॉइंट्स आपके हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, कह रहे हैं कि snakes do not have limbs, है ना, यानी कि स्नेक्स जो होते हैं उनके पास पैर नहीं होते हैं। They move with the help of scale present on the under side of their body. वो जो है मूव करते हैं अपने स्केल के स्केल्स के मदद से जो उनके जो है बॉडी पे निचले सतह पे होते हैं। और उसके बाद से अगला, और यहाँ पे आप फिगर में भी देख सकते हो, यहाँ पे पेंगुइन है, स्नेक है और ये फ्रॉग है, ठीक है ना। इसके बॉडी पे नीचे स्केल्स होते हैं जिसके हेल्प से ये मूव करते हैं। ओके, और नेक्स्ट पॉइंट्स आपके, आपका जो है वो फ्रॉक्स, फ्रॉग के बारे में है, यानी कि मेढकों के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, कह रहा है कि frogs hop around using their strong and long hind limbs, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि जो है ना मेढक अपने जो है मजबूत strong and long hind limb, यानी कि जो उनका पिछला जो पैर होता है वो मजबूत और लंबा होता है, जिसके हेल्प से वो हॉपिंग करते हैं, यानी कूदते हैं, चलते हैं। They also have webbed feet which help them to swim. इसके अलावा उनके पैर जालीनुमा भी होते हैं जिसके हेल्प से वो तैरते भी हैं, ठीक है ना। और नेक्स्ट उसका जो है अगला आपका जो पॉइंट है वो आप देख सकते हो, यहाँ पे कह रहा है कि ये फिश के बारे में है। तो कह रहा है कि fish, dolphin and whales have special structure on their bodies called fins which help them to swim. Fin like structure in penguin and seals are called flippers. और यहाँ पे कह रहा है कि जो है ना मछलियों और जैसे कि आपका डॉल्फिन और वेल्स, इनका जो है एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है इनके शरीर पे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फिन्स कहते हैं, जो इन्हें तैरने में मदद करते हैं। और फिन लाइक स्ट्रक्चर होता है आपका पेंगुइन और सील्स, जिसे हम लोग फ्लिपर कहते हैं। जैसा कि यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हो, बिल्कुल यहाँ पे दिखाया गया है किस तरीके से यहाँ पे ये पेंगुइन का यहाँ पे फ्लिप जो है, ये इसी को हम कहते हैं फ्लिपर। सील्स के पास भी ऐसा ही फ्लिपर होता है जिसके हेल्प से ये चलते हैं। तो इस तरीके से ये जो आपका ऑर्गन्स फॉर मूवमेंट जो ये टॉपिक था यहाँ पे फिनिश होता है। अगला, you can see here your next topic and your topic is eating habits, यानी कि खाने की आदतें, है ना, क्या कौन से जानवर क्या खाते हैं उसके बारे में। Okay, different animals have different food habits. अलग अलग जो जानवर होते हैं उनके फूड हैबिट्स भी अलग अलग होते हैं, यानी कि वो अलग अलग भोजन अलग अलग तरीक़ों से, अलग अलग जगहों से अलग अलग टाइप के भोजन खाते हैं, ठीक है। Their food are modified to suit the food they eat. और यहाँ पे कह रहा है कि उनका भोजन जो है, सॉरी उनका दांत जो है उनके फूड के अकॉर्डिंग मॉडिफाई होता है ना, कि वो किस तरीके से अपने जो है भी किस टाइप के भोजन खाते हैं, कच्चे मांस केवल खाते हैं कि केवल पत्तियाँ खाते हैं, इसके अकॉर्डिंग उनका जो है ना अलग अलग जो है टाइप के, जैसे कार्निवोरस का जो दांत होता है खासकर इंसीजर कैनाइन बहुत ही नुकीला होता है, ठीक है ना। जबकि यहाँ पे जो घास खाने वाले जो जानवर है उनका जो है जबड़ा जो है मोलर प्री मोलर चौड़ा होता है, तो ये उनके फूड के अकॉर्डिंग मॉडिफाई अलग अलग टाइप के होते हैं। Based on the type of food they eat, animals can be grouped as herbivorous, carnivorous and omnivorous, है ना। यहाँ पे कह रहा है कि उनके फूड के अकॉर्डिंग कौन सा भोजन वो करते हैं, किस टाइप का करते हैं, इनको तीन ग्रुप में बांटा गया है और वो है आपका हर्बीवोर्स यानी कि शाकाहारी, कार्निवोर्स यानी कि मांसाहारी और ओमनीवोर्स यानी कि सर्वाहारी। आइए जरा इसके बारे में हम लोग जो है विस्तार से यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट आपका है आपका हर्बीवोर्स यानी कि शाकाहारी, ठीक है ना। Some animals eat only plant and plant products, कह रहा है कि कुछ जानवर केवल पौधे और पौधों से जो भी प्रोडक्ट निकालते हैं उसे केवल खाते हैं और they are called herbivores, और उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, शाकाहारी, ठीक है। Grass eating animals such as cows, buffaloes and goats have a thick pad called the dental pad. और यहाँ पे कह रहा है कि जो यहाँ पे घास खाने वाले जो जानवर हैं जैसे कि आपका गाय, भैंस, बकरी, इनके पास एक थिक पैड होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डेंटल पैड कहते हैं। Okay, in the upper jaw, ये कहाँ होता है, तो ये आपके ऊपर वाले जबड़े में होता है। And sharp incisor in the lower jaw, और जो है शार्प इंसीजर्स जो होते हैं उनके नीचे वाले जबड़े में। डेंटल पैड होता है आपके ऊपर वाले जबड़े में और यहाँ पे इंसीजर्स होता है आपके नीचे वाले जबड़े में। यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख सकते हो कौन सा आपका ये जो ऊपर है इसको हम लोग कहेंगे डेंटल पैड, थिक पैड है, मोटा सा पैड है, यहाँ पे कोई दांत नहीं होता। और इसके नीचे होती है नुकीली इंसीजर्स जिसे हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ पे ये इंसीजर्स है। और इसके पीछे साइड में लेफ्ट और राइट साइड में नीचे वाले में ही होगा आपका मोलर्स और प्री मोलर चौड़ा सा, ताकि वो अपने भोजन को चबा सके। और ये इसलिए होता है यहाँ पे ताकि आसानी से जो भी उनके पेड़ों के पत्ते हैं उसको ये ग्रैब करके और तोड़ सके, ठीक है ना। इसलिए इनका ये थिक पैड यहाँ पे होता है और जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डेंटल पैड कहते हैं। तो I hope आप लोग को डेंटल पैड बिल्कुल समझ में आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कह रहा है कि these also help them to hold and pull out grass and leaf. ये क्या करते हैं, ये जो है पत्तियों को जो है उनको पकड़ के उन्हें खींचने में, पुल आउट करने में ग्रास और लीव्स को ये थिक पैड जो डेंटल पैड है वो हेल्प करते हैं। They also have broad premolars and molar that help them to grind and chew the grass. इसके अलावा उनका जो मोलर और प्री मोलर बहुत ही चौड़ा होता है ताकि वो क्या कर सके, ग्राइंड यानी पीस कर चबा कर घासों को खा सके, ठीक है। Rodents such as squirrels, rabbit and rats have very sharp front teeth to gnaw nuts and seeds.
और गिलहरी, खरगोश और चूहे, इनका जो है जो फ्रंट टीथ है, आगे का जो दांत है, बहुत ही नुकीला होता है, ताकि वो जो भी आ, उनका भोजन है उसको कुतर कुतर के आसानी से जो भी नट्स हैं, मूंगफली या फिर कोई भी बीज, उसको कुतर कुतर के ये खा सके, ठीक है ना। तो रोडेंट्स का जो है वो फ्रंट टीथ क्या होता है, तो शार्प होता है, इसको याद रखिएगा, ओके। उसके बाद से यहाँ पे अगला जो आपका टॉपिक है वो है कार्निवोरस। कार्निवोरस यानी कि मांसाहारी, मांसाहारी यानी जो केवल मांस खाते हो, ठीक है। Flesh eating animals are called carnivorous, और जो भी मांस खाने वाले जानवर हैं उन्हें हम लोग कार्निवोरस कहते हैं, यानी कि मांसाहारी। Example lion, tiger and wolves, है ना, शेर, चीता और यहाँ पे भेड़िया, ठीक है। They need to attack the prey and tear fish. ये क्या करते हैं, अपने शिकार पे ये अटैक यानी हमला करते हैं और उनको जो है उनके मांस को फाड़ के चीड़ के ये खाते हैं। They therefore have sharp canine to tear flesh and stronger jaw to crush flesh and bones. तो इसलिए इनका जो कैनाइंस होता है बहुत ही नुकीला होता है ताकि ये जो है फ्लेश को आसानी से फाड़ सके, चीड़ सके, है ना, एंड स्ट्रॉन्गर जा, और उनके जबड़े भी बहुत ही मजबूत होते हैं ताकि वो फ्लेश और बोन्स को क्या कर सके, क्रश कर सके, चबा सके, पीस सके, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट आप देख सकते हो क्या है कि flesh eating birds such as eagles have very sharp and hooked beaks that can tear the flesh of small animals. और, और भी मांस खाने वाले जो चिड़िया हैं जैसे कि आपका बाज है, इनका भी जो है बहुत ही नुकीला, इनका चोंच बहुत ही क्या होता है, हुक्ड बीक्स होता है नुकीला, जिसके वजह से ये जो भी आपके एनिमल्स हैं उनके स्मॉल छोटे छोटे एनिमल्स हैं उनके, उनके फ्लेश को ये टीयर करके खा सके आसानी से, उनका जो है बिक बहुत ही क्या होता है, शार्प होता है, ओके। उसके बाद से यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ओमनीवोरस। ओमनीवोरस यानी कि सर्वाहारी, ओके। ओमनीवोर्स का मतलब होता है सर्वाहारी। Omnivores eat both plant as well as the flesh of other animals, है ना। ओमनीवोर्स यानी सर्वाहारी पौधे, सॉरी सर्वाहारी जानवर वो होते हैं जो यहाँ पे आपके पौधों और फ्लेश यानी दोनों को खाते हो, उसे हम लोग कहते हैं omnivores, okay. Human beings and bears are omnivores. इंसान यानी कि हम लोग और भालू, ये दोनों की दोनों ही क्या कहलाते हैं, ओमनीवोर्स कहलाते हैं। They therefore have well developed canines for tearing flesh as well as broad and flat molars for crushing vegetable matter. यहाँ पे कह रहा है कि इसी वजह से इनका जो भी कैनाइंस होता है वो भी वेल डेवलप्ड होता है ताकि वो टीयर कर सके, है ना। अमरूद जो भी सेब कुछ भी ह्यूमन बींग काट के खाता है ना, तो अपने इसी कैनाइन और इंसीजर के हेल्प से काट के खाता है, ठीक है। आप देख सकते हो कोई भी फ्लेश हो या फिर कुछ भी हो, ठीक है ना। और यहाँ पे इनका ब्रॉड जो है चौड़ा भी होता है मोलर्स, ताकि वो जो भी वेजिटेबल्स मैटर यहाँ पे जो भी भोजन है जिसको क्रश करना है उसको बिल्कुल आसानी से क्रश करके खा सके। और यहाँ पे आप फिगर में भी देख सकते हो कितना जो है यहाँ पे जो ये आप, आपका रैट है, इसके पास कितना जो है इंसीजर बहुत ही शार्प होता है, नुकीला। अगर ये काट ले इंसान को तुरंत जो है ब्लीडिंग होने लगता है, ठीक है ना, इतना नुकीला होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका कैनाइन कितना है, ये बहुत ही शार्प होता है। और ये इसका जो है jaws of a lion and back jaw of a lion, ये भी बहुत ही स्ट्रांग होता है, ओके। और ये आपका ह्यूमन बींग का है, ये वेल डेवलप्ड होता है इंसानों का, बिल्कुल जो है इनके भोजन के अकॉर्डिंग। तो इस तरीके से भोजन के अकॉर्डिंग कौन से भोजन, कौन से जानवर, इंसान, ये सारी चीज़ें खाते हैं, उनके अकॉर्डिंग उनके दांत की बनावट होती है। और इस तरीके से ये जो आपका सिक्स चैप्टर है यहाँ पे समाप्त होता है। Okay, bye, see you in the next chapter.